डॉक्टर संजय, जब भी फिजियोथेरेपी का जिक्र आता है तो सभी को लगता है कि पेशेंट डॉक्टर के पास गए, कुछ एक्सरसाइज कराई और काम खत्म हो गया। अगर Arthritis की बात करें और ख़ास तौर पर रिहैबिलिटेशन की बात करें तो कौन कौन सी चीज़ें उसमें इन्वॉल्व होती हैं और किस तरह से प्रोसीजर किया जाता है?
रिहेबिलिटेशन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ऐसी हर एक बीमारी में जो क्रॉनिक होती है, जो लंबे समय तक रहती है और जिसमें डिफॉर्मिटीज़ और डिसेबिलिटी का स्कोप होता है। तो अगर रिहेबिलिटेशन इंटरवेंशंस शुरू की स्टेज में ही इंट्रोड्यूस कर दी जाएं तो बहुत सारी डिफॉर्मिटीज़, बहुत सारी डिसेबिलिटीज़ से बचा जा सकता है। लोग स्ट्रोक से, कैंसर से, हार्ट अटैक से इसलिए घबराते हैं क्योंकि उसमें जान का रिस्क होता है या परमानेंट डिसेबिलिटी होती है।
हम्म।
Arthritis जैसी समस्या को भी सीरियसली लेना चाहिए क्योंकि इसमें भी डिसेबिलिटी का स्कोप रहता है, डिफॉर्मिटीज़ का स्कोप रहता है।
जी।
तो जब हम रिहेबिलिटेशन की बात करते हैं तो उसमें बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं, जिसमें सबसे पहले ज़रूरी है एजुकेशन।
हम्म।
मरीज़ को जानकारी देना कि उसके जोड़ों को क्या प्रॉब्लम है, वो आगे जाके क्या शक्ल अख्तियार कर सकती है, उसमें वो व्यक्ति क्या ऐसा करे ताकि जॉइंट्स प्रोटेक्टेड रहें अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में।
जी।
वो पोस्चर्स, वो एक्टिविटीज़ बिना बहुत ज़्यादा रेस्ट्रिक्शंस के, बिना जॉइंट्स को डैमेज किए बहुत सारी एक्टिविटीज़ सुचारू रूप से जारी रखी जा सकती हैं। दूसरा, अगर उसका कोई रिस्क फैक्टर है, जैसे ओबेसिटी एक बहुत इंपॉर्टेंट रिस्क फैक्टर है, तो उसमें भी रिहेबिलिटेशन स्पेशलिस्ट राय दे सकते हैं कि कैसे एक्सरसाइजेस करनी है, कैसे अपने वज़न को मैनेज करना है।
हम्म।
मैं यहाँ एक चीज़ इंपॉर्टेंट है लेकिन थोड़ी सी लाइट वे में कहना चाहता हूँ कि मोटापे की समस्या इतनी ज़्यादा हो गई है और लोग हमारे पास अक्सर आते हैं कि डॉक्टर साहब कौन सी एक्सरसाइजेज मैं करूं ताकि मेरा वज़न कम रहे।
जी। हम्म।
तो मैं ये कहना चाहता हूं कि एक गर्दन की एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट है जो वज़न कम करने में बहुत हेल्प करती है और मैंने खुद पिछले चार महीने में तीन किलो वज़न कम किया है। और वो एक्सरसाइज है, आप गर्दन को ऐसे हिलाइए, जब आपके सामने कोई बहुत मीठी चीज़ हो, जब तली हुई चीज़ हो, जब कोई जंक फूड हो, आप गर्दन की ये एक्सरसाइज करिए, आप मोटापे से काफ़ी हद तक बचेंगे। ये खैर हल्की बात हुई टू लाइटन द एनवायरनमेंट, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, learn to say no to things which are known to be harmful to you. दूसरी चीज़, हम एक्सरसाइजेज मरीज़ की असेसमेंट के अनुसार उसको बताते हैं। बहुत सारे जॉइंट्स डिफॉर्म हो जाते हैं क्योंकि हमारी Arthritis में मसल्स कुछ वीक हो जाती हैं या Arthritis में स्टिफनेस आ जाती है जिसको हम कहते हैं रेंज ऑफ मोशन कम हो गई।
हम्म।
एक्सरसाइजेज स्पेसिफिकली डायरेक्टेड होती हैं जो रेंज ऑफ मोशन को इम्प्रूव करती हैं, कमज़ोर मसल्स को स्ट्रांग बनाती हैं और डिफॉर्मिंग टेंडेंसीज कुछ जॉइंट्स में होती हैं। जैसे Arthritis के बारे में ये जानना ज़रूरी है लोगों को कि कुछ प्रकार की Arthritis छोटे जोड़ों को अफेक्ट करती है, उंगलियों के जोड़ों को, कलाई के जोड़ों को।
कुछ Arthritis बड़े जोड़ों को अफेक्ट करती है, जैसे हमारे घुटने का जोड़, हमारे हिप का जोड़, कंधे का जोड़।
जी।
तो हर एक के लिए एक्सरसाइज और रिहेबिलिटेशन प्रोग्राम अलग तरह का है।
हम्म।
रूमेटॉइड Arthritis के रोगियों में क्योंकि उंगलियों के जॉइंट, रिस्ट के जॉइंट ज़्यादा अफेक्टेड होते हैं, तो उसमें ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट्स का इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है। उसके अलावा हमारे फील्ड में कुछ assistive devices, aids and appliances भी होती हैं और कुछ डिफॉर्मिटीज़ को रोकने के लिए स्प्लिंट्स बना के हम देते हैं ताकि वो डिफॉर्मिटीज़ और ना बिगड़ें।
हम्म।
स्प्लिंट्स के यूज़ के द्वारा डिफॉर्मिटीज़ को हम रोक सकते हैं, डेली लाइफ की एक्टिविटीज़ हम सुचारू रूप से जारी कर सकते हैं और जब लोग अवेयर होते हैं तो उनमें फियर फैक्टर कम होता है। और रिहेबिलिटेशन में सबसे इंपॉर्टेंट मेंबर होता है टीम का वो रोगी खुद जिसको Arthritis है, उसको पार्टिसिपेटरी मैनेजमेंट में भागी होना है, एक्टिव पार्टिसिपेशन करना है। हम इतना ज़्यादा नहीं करते, हम सिर्फ रास्ता दिखाते हैं, मरीज खुद चलता है उसके ऊपर।
जी, लेकिन कुल मिलाकर जो फिजियोथेरेपिस्ट या रिहैबिलिटेशन के जो एक्सपर्ट्स हैं उनका साथ शुरू से लेकर आखिर तक रहता है, आपने विस्तार से बताया।
आखिर तक रहे। हाँ, फिजियोथेरेपी सिर्फ एक कंपोनेंट है, उसके अलावा कई बार Arthritis के रोगियों में सिम्टम रिलीफ के लिए हम हॉट फोमेंटेशन या कुछ लोगों में कोल्ड थेरेपी भी हम सजेस्ट करते हैं। कई बार उंगलियों के जोड़ों में पैराफिन वैक्स थेरेपी होती है। तो रिहेबिलिटेशन एक विस्तृत क्षेत्र है, फिजियोथेरेपी उसमें एक कंपोनेंट है।
जी, Dr. Ajay Shukla, ये बताएं कि अगर सर्जरी की बात कहें ख़ास तौर पर Arthritis के लिए, कौन से वो व्यक्ति होंगे जो आप कहेंगे कि he is the right candidate for surgery?
असल में Arthritis खुद बहुत बड़ा एक ग्रुप है डिजीज़ेस का, जैसे मैडम ने बताया 200 से ऊपर बीमारियां हैं। कुछ Arthritis ऐसी हैं जिसमें कि सर्जरी इमीडिएटली चाहिए होती है। फॉर एग्जांपल सेप्टिक Arthritis है, पेशेंट को खूब तेज़ बुखार हुआ, जोड़ में सूजन आ गई, उसमें तो कुछ दिन के अंदर ही जॉइंट इरिवर्सिबली डैमेज हो सकता है। तो उस केस में तो मरीज़ को तुरंत डॉक्टर के पास जाना है, उसको ऑपरेट कराना है, जो पस अंदर भर गया है उसको निकलवाना पड़ेगा। बट जो दूसरी किस्म की Arthritis है जैसे कि इन्फ्लेमेटरी Arthritis, तो ये काफ़ी स्लो होती हैं, इसमें काफ़ी टाइम मिलता है, तो आप मेडिसिन्स वगैरह स्टार्ट कर सकते हैं, फिजियोथेरेपी स्टार्ट कर सकते हैं।
जी।
उसके बावजूद जो है सीक्वेंस पे आप डॉक्टर को विज़िट करिए। अगर जैसे डिफॉर्मिटीज़ हो रही हैं, कंट्रैक्चर्स हो रहे हैं, स्टिफनेस हो रही, तो कई दफ़े शुरू में सॉफ्ट टिश्यू सर्जरीज ही से, छोटी मोटी सर्जरी से काम चल जाता है। कई दफ़े आपको थोड़ा ज़्यादा तो आर्थ्रोस्कोपी या हो सकता है आपको थोड़ा बोन को काट के सही करके उसको अलाइन करके जोड़ दें, तो छोटी मोटी सर्जरी से काम चल जाता है।
हम्म, हम्म।
बट बहुत सारी Arthritis जो है पेशेंट्स निगलेक्ट भी करते हैं और बहुत सारी Arthritis धीरे धीरे ग्रेजुअली ऐसे स्टेज पे पहुंच जाती हैं over a period of time जिसमें कि वो इरिवर्सिबल डैमेज होता है, जिसको हम लोग एंड स्टेज Arthritis कहते हैं। उसमें फिर डिपेंडिंग कि पेशेंट को कितनी तकलीफ़ है, उसको पेन कितना है और चीज़ों से कितना पेन में फ़र्क पड़ रहा है नहीं पड़ रहा है, उसकी एक्टिविटीज़ ऑफ डेली लिविंग कितनी अफेक्टेड हैं, तो उन केसेस में तो हो सकता है इवन अगर पेशेंट की एज भी हायर साइड पे है तो he may even need joint replacement.
जी।
जी, हमारे पास हमारे बहुत दर्शकों के इस वक्त ईमेल आ चुके हैं। कई लोग ऐसे हैं जो अपने माता या पिता के बारे में पूछ रहे हैं। जीवन गुप्ता है, राजकुमार बनावत हैं, अनीता हैं और मिर्ज़ा बेग हैं जो जानना चाहते हैं कौन से अस्पताल में इलाज हो सकता है। इसके अलावा एक नागमणि हैं जिन्होंने ये भी तक लिखा है कि एक अस्पताल है उसके आसपास गंदगी बहुत है, वो भी ज़रा साफ वाफ करवाइए, ज़रा किसी डिपार्टमेंट को बताइए। तो उम्मीद है सभी अस्पताल इस बात का ध्यान रखते ही होंगे। फिलहाल कन्हैया हैं दिल्ली से टेलीफोन लाइन पर। कन्हैया जी, सवाल पूछें।
सर मेरे मम्मी को जोर जोर में पेन आती रहती है।
जी। हाँ, अच्छा, कितनी उम्र है उनकी?
पैंतालीस सर।
पैंतालीस साल?
पैंतालीस साल सर।
सॉरी।
सैंतालीस साल। तो उनके जोड़ों में दर्द है?
जी सर।
अच्छा, डॉक्टर को दिखाया किसी?
जी डॉक्टर को तो दिखाए हैं दिल्ली में।
अच्छा जी, डॉक्टर उमा कुछ कहना चाहेंगे आप इनसे?
मैं इनसे ये कहना चाहूँगी कि अगर उनको जोड़ों में दर्द हो रहा है और उम्र सैंतालीस साल है तो आप ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट लेकर आ जाइए। मेडिसिन ओपीडी होती है वेडनेसडे सैटरडे को, वहाँ पे हम गठिया के मरीज देखते हैं, तो हम उनको देख के जानने की कोशिश करेंगे क्यों दर्द होता है। ये ज़्यादा आसान रहेगा और ठीक भी है।
जी जी, तो कन्हैया जी आप अपनी माता जी को लेकर दिखा सकते हैं, डॉक्टर उमा कुमार के पास जा सकते हैं, ऐसा कह रही हैं हमारी विशेषज्ञ। बात को अब ज़रा थोड़ा सा अब एक और दिशा में लेकर जाएं। जो आपने डॉक्टर उमा ये कहा कि एक तो मेडिसिन के किसी डॉक्टर के पास जाना है अगर जोड़ों का दर्द और ख़ासकर Arthritis की जब बात हो रही है, मिर्ज़ा बेग ने हमें ईमेल के ज़रिए पूछने की कोशिश की है कि कौन से अस्पतालों में तो इलाज के लिए व्यक्ति कहाँ जाए, किसको दिखाए, किसी भी डॉक्टर के पास जाए,
नहीं देखिए, फिजिशियन तो आ, सभी अस्पतालों में होते हैं, क्योंकि अगर मैं ये कहूँ कि आप विशेषज्ञ के पास ही जाएं जो रूमेटोलॉजिस्ट हैं तो वो पॉसिबल नहीं होता।
किसी को भी दिखाए। अच्छा,
काफ़ी सिचुएशंस में तुरंत जाए, बहुत कम है।
आपने बताया कि देश में है भी कम है। अच्छा।
तो जो फर्स्ट कांटेक्ट है वो फिजिशियन के साथ होता है, तो एटलीस्ट फिजिशियन ये डिसाइड कर सकते हैं कि इनको तकलीफ़ क्या है और जो बेसिक इन्वेस्टिगेशंस हैं वो सजेस्ट कर सकते हैं, और इन द मीन टाइम वो ये देख सकते हैं कि उनको कब रूमेटोलॉजिस्ट से उनकी मुलाकात हो सकती है और पेशेंट को दिखा सकते हैं।
जी।
और एक चीज़ मैं यहाँ पे ये भी कहना चाहती हूँ कि गठिया से सिर्फ इसलिए ना डरें कि डिसेबिलिटी हो जाती है और टेढ़ापन आ जाता है।
इस बीमारी में हमारा लाइफ स्पैन भी कम हो जाता है, 10 साल से ज़्यादा उम्र कम हो जाती है। दूसरा, 40 गुना रिस्क बढ़ जाता है स्ट्रोक होने का, पैरालिसिस होने का, हार्ट अटैक बहुत गुना बढ़ जाता है ऐसे मरीजों में, डायबिटीज़, ब्लड हाइपरटेंशन, जितनी भी कोमॉर्बिडिटीज़ हैं वो सब होने की संभावना बढ़ जाती है।
जी।
तो Arthritis सिर्फ जोड़ों तक ही कन्फाइंड नहीं है, सारे ऑर्गन्स की डैमेज भी हो सकती है अगर प्रॉपरली ट्रीट ना किया जाए तो।
जी।
जी।
डॉक्टर संजय, जो पेशेंट्स आपके पास आते हैं, जोड़ों के दर्द की अगर बात करें तो बहुत से देसी नुस्खे, मालिश कह लीजिए, फर्मेंटेशन कह लीजिए, और भी बहुत कुछ अपनाया जाता है। तो इस तरह के पेशेंट्स ज़रूर आपके पास भी आए होंगे जिसमें आपको लगा कि स्थिति और बेहतर हो सकती थी अगर ये ना किया होता। कौन सी स्थिति बताना चाहेंगे आप?
ये आपने सही कहा कि हर जगह मेडिकली क्वालिफाइड डॉक्टर्स नहीं हैं। लोग कई बार रिश्तेदारों या दोस्तों की सलाह पर भी बहुत सारी चीज़ें शुरू कर देते हैं। Arthritis के मरीज़ों में अगर जोड़ों में एक्यूट स्टेज में हमारे पास सामने आते हैं, जब जॉइंट्स गर्म महसूस हो रहे हैं, जोड़ों में सूजन है, मरीज़ को दर्द है, अगर ऐसे मरीज़ को इनिशियल स्टेज में हम थोड़ा सा कूलिंग ऑफ जॉइंट्स करें, जिसको कोल्ड थेरेपी कहते हैं, अगर व्यक्ति को कोल्ड इंटॉलरेंस ना हो तो इन्फ्लेमेशन कम होता है, दर्द भी कम होता है।
हम्म। जी।
और जब हमारे पास वो सब एक्यूट या क्रॉनिक स्टेज में मरीज़ आता है, तब जोड़ गर्म नहीं होते, इन्फ्लेमेशन भी कम हो चुका होता है, लेकिन जोड़ों में हल्का दर्द है और स्टिफनेस है, उस स्थिति में हम माइल्ड हॉट फोमेंटेशन की सलाह देते हैं।
हम्म। हम्म।
उससे दर्द कम होता है और जॉइंट्स की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है। उसके अलावा light massage done in a proper way, वो ओवरऑल रिलैक्सेशन के लिए बुरी नहीं है।
हम्म।
लेकिन होता क्या है कि लोग नीम हकीमों से या क्वैक्स से बहुत सी चीज़ें मैनिपुलेशन और मसाज करवाते हैं, उसके हार्मफुल इफेक्ट्स होते हैं।
जी।
और एक चीज़ मैं यहाँ स्पेशल बताना चाहूँगा, रूमेटॉइड Arthritis जैसे रोग में कई बारी गर्दन के ऊपरी हिस्से का भी एरिया अफेक्टेड होता है, सर्वाइकल स्पाइन का।
हम्म।
उस स्थिति में गर्दन पे छेड़छाड़ नहीं करवानी चाहिए, कोई मैनिपुलेशन या ट्रैक्शन नहीं करवाना चाहिए, वो पैरालिसिस को लीड कर सकता है।
जी, ऐसे में कुछ लोग जो है एक्सरसाइज कर लीजिए, योगासन कर लीजिए, कितना बेहतर मानते हैं आप?
योग एक पुरानी भारतीय पद्धति है और उसमें बहुत सारे लाभ हैं, लेकिन उसको सही ढंग से जान के सही एस्पेक्ट्स को ही फॉलो करना चाहिए। योग सिर्फ आसन नहीं है, उसका प्राणायाम और मेडिटेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है।
हम्म।
और ये देखा गया कि जो लोग नियमित रूप से रिलैक्सेशन एक्सरसाइजेस करते हैं उनमें पेन थ्रेशोल्ड बढ़ जाता है, उनमें दर्द कम होता है, वो ज़्यादा शांत रहते हैं।
अच्छा।
और योगा के कुछ आसन हैं जो प्रॉपर इंस्ट्रक्शंस के द्वारा Arthritis के रोगी भी ठीक ढंग से कर सकते हैं। कुछ एरिया ऑफ इन्वॉल्वमेंट अगर हो तो कुछ आसनों के लिए हम मना करते हैं, जैसे किसी की स्पाइन इन्वॉल्व है उसमें हम वो आसन मना करते हैं जिसमें स्पाइन्स की बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम मूवमेंट, फ्लेक्शन, रोटेशन या एक्सटेंशन होती है, या शीर्षासन करते हैं कुछ लोग, वो उन चीज़ों के लिए हम मना करते हैं।
हम्म।
जी।